आप।
ना मेरा आपसे आज सवाल है, आप रुकिए, किसके पास फरियाद करें?
जी जी जी।
प्राइम मिनिस्टर साहब के पास टाइम है, होम मिनिस्टर पास के टाइम है, पहले लीडर उनके पास, किसी के पास कोई टाइम नहीं। यह टोटल ड्रामा है, यह टोटल दिखावा है।
हिंदुस्तान मांगे बदला।
और आज आर_पार की टक्कर इसी पर होगी। और विश्लेषण सुनिए, बलिदान, इंतकाम और आक्रोश का विश्लेषण। बदले का आश्वासन नहीं, पूरा देश मांग रहा है एक्शन। हम जानते हैं प्रधानमंत्री मोदी ने बहुत कुछ कहा है, लेकिन एक्शन जरूरी है। crpf का बड़ा संदेश, ना भूलेंगे ना माफ करेंगे, और ये देश भी ना भूलेगा ना माफ करेगा, इसलिए आज हमने लाइन भी यही दी है। स्वागत है बिट्टा साहब का जो इस कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे हैं और इन शहीद परिवारों के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं। आज सबसे पहले मैं उन तमाम फौजियों का स्वागत करना चाहता हूं जो इस कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे हैं, उन, उन शहीदों की धर्मपत्नियों का स्वागत करना चाहता हूं जो इस कार्यक्रम में हिस्सा बन रही है। आपके लिए आज हम सब मिलकर, ये तमाम पैनलिस्ट मिलकर ताली बजाएंगे और आपका अभिनंदन करेंगे। आप सबका स्वागत है। शुरुआत आज की आपसे करता हूं बिट्टा साहब। बिट्टा साहब, हम, हम लड़ाई लड़ रहे हैं, हम लड़ाई लड़ रहे हैं। आज प्रधानमंत्री ने भी बोला और विपक्ष ने भी बोला कि सरकार के साथ हम खड़े हैं, लेकिन क्या कमी 40-50 साल में रह गई हमसे कुछ?
एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि आतंकवादियों का गोली का जवाब गोली दिया जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं, जो मेरा अनुभव है। आज पहले भी कहीं बात हो रही थी, हम पाकिस्तान आईएसआई इनको देखते हैं, जवान देखते रहेंगे, गोली का जवाब गोली देंगे, अगर एक चलेगी हमारा जवान सौ देता है उसका जवाब होगा। सवाल आज हमारे जवान शहीद क्यों हुए, उसमें सुरक्षा में क्या चूक हुई? जो आज हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर राजनाथ जी ने कहा है कि अब पब्लिक का रास्ता भी रोका जाएगा जहां हमारे जवान निकलते, अगर ये चीज पहले होती क्या हमारे जवानों की शहादत अब नहीं, हमारे जवानों की शहादत होती।
पॉइंट है आपकी बात के अंदर। जी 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 जी
मैं तीन बार कार बम्बों से जिस तरीके से जो हमला हुआ, पहले चा, चालीस किलो आरडीएक्स, उसके बाद गोलियां मैंने, मैंने झेला है।
जी
तो सवाल सबसे बड़ा ये है, हमारे ब्रेन कहाँ है?
जी जी
काफिला जा रहा है और वो रास्ता खतरनाक है और जवानों की बंदूकें उड़ जाएंगी, मेरी जवानों की उड़ चुकी हैं।
जी
रास्ते में दूरबीन से क्यों नहीं देखा गया कौन सी गाड़ी आई? इसकी ना सरकार को या मैं किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराऊंगा, पर जो भी अधिकारी जिम्मेदार थे।
जी नहीं, पर, पर नहीं, बिल्कुल आज हम संवेदना व्यक्त कर रहे हैं तो समीक्षा करने का भी दिन है। आपके पास आ रहा हूं, लेकिन इसी बीच सैनिकों का क्या जज्बा है वो बताना जरूरी है, वो सुनना जरूरी है। क्या कहना चाहते हैं आप, क्या बोलेंगे आप? कुछ बोलिए आप, मुझे पता है स्तब्ध हैं आप।
अपनी बात को रखिए आप। क्या आपको लगता है वाकई बदला लेना चाहिए?
नहीं हम तो बिल्कुल जी बदला लेना चाहिए और जैसे जो श्रीनगर के अंदर होते हैं पत्थरबाज होते हैं जिसके पास पत्थर मिले वही आतंकवादी है उसको मारने का आदेश दिया जाए।
यह आपकी भावना आपको क्या लगता है?
जी, जो इन्होंने बताया वो सही बताया, क्योंकि वो हमारे पे पत्थर मारते हैं, सब कुछ कर।
उरी के बाद हमने सर्जिकल स्ट्राइक करी थी। अब वाकई उम्मीद उम्मीद ये लगाई जा रही है कि यह देश कुछ बहुत बड़ा करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने भी बोला कि गलती कर चुके हैं।
हाँ, हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने जो बोला है और पैरामिलिट्री को पूरा अधिकार मिलना चाहिए कि जो वहां पे गलत काम करता है उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाए।
जी। पूरा, जी। ये जस देखिए, हर पत्थरबाज आतंकी है। ये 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 भावना है एक सिपाही की, ये भावना है उस मां के बेटे की जो इस इस भारत माता के लिए मर मिटता है। कि आज मैं ब्लेम गेम नहीं करूंगा कहीं पर। हमारे यहां के नेता कहते हैं ऑपरेशन ऑल आउट किसी विशेष के खिलाफ है। क्या आपको लगता नहीं है कि आज वक्त आ गया है कि ये ओवरग्राउंड वर्कर्स को भी एक्सपोज किया जाए? जब टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग नारे लगाते हैं, भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, किस किस का खून चलता है बताइए? किस किस का खून चलता है आप में से? किसका चलता है?
आग लग जाती है, साले को मार दे यहीं।
क्या लगती है? क्या लगती है
भाई खून खोल देते, कैसे कह देते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, कैसे कह दिया उन्होंने?
और उनको सपोर्ट करी जाती है, उन्हें सपोर्ट करी जाती है इस देश के अंदर।
देखो पार्टी का नाम नहीं लेना चाहते हम।
आज ये सोचने की जरूरत है कि किस विचारधारा की तरफ हम जाना चाहते हैं। नहीं नहीं, नहीं, बिट्टा, बिट्टा जी कुछ कहना चाहते हैं।
मैं उसके बिट्टा जी खड़े हैं, उनसे बुलवा लीजिए, मैं फिर बोलती हूँ।
देखो, हमारे राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टियों के रोज विचार बदलते हैं। महबूबा मुफ्ती ने कल क्या कहा अफजल के ऊपर, एक एमपी ने क्या कहा, फारूक अब्दुल्ला ने क्या कहा। इन्होंने कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की बात कही। कैप्टन अमरिंदर सिंह जी का स्टैंड आज बिल्कुल ठीक था, पर एक सवाल है मेरा, जिस तरीके से यह हमला हुआ, सेम 45 किलो आरडीएक्स के साथ मेरे ऊपर दिल्ली में हमला हुआ, उसके बाद गोलियां भी चली, उस आतंक, फिर बात मेरी रोकना मत, पहले उस आतंकवादी को बाहर निकालने के लिए सिर्फ सिख वोट लेने की खातिर शीला दीक्षित जी कहते हैं ये मेंटली अपसेट है, शहीद जो हो जाते हैं उनके परिवार का दर्द नहीं बाहर आ जाता है।
बिल्कुल ठीक था। जी। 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 जी।
एग्जाम्पल बता रहा हूं, विचार हमारे रोज बदलेंगे। उसके बाद केजरीवाल जी आते हैं, वो कहते हैं इसकी फांसी की सजा माफ कर दो, फिर दूसरी बार सरकार बनती है, इसको पंजाब भेज दो, पंजाब में अकाली दल की सरकार परोल पे छोड़ देती है। आज कैप्टन अमरिंदर सिंह ने क्या किया, उस आतंकवादी का एक नोट बना के सेंट्रल गवर्नमेंट होम मिनिस्ट्री को भेज दिया।
जी जी।
इस दविंदर पाल सिंह भुल्लर जिसने 35 बेगुनाह लोग शहीद कर दिए, उसको छोड़ दिया जाए।
जी जी जी। जी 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 जी।
ये कौन सी पॉलिसी है पॉलिटिशियनों की? आज कोई कल कोई, ये ड्रामा है क्या?
ये ये उसमें सवाल, बिल्कुल आपकी बात सही है, बिल्कुल आपकी बात सही है।
नहीं नहीं, मेरे, मेरा सवाल है, नहीं नहीं ना, मेरा आपसे आज सवाल है, आप रुकिए।
जी जी, सवाल तो नेताओं से पूछिए आप। जी जी जी।
किसके पास फरियाद करें? प्राइम मिनिस्टर साहब के पास टाइम है, होम मिनिस्टर पास के टाइम है, पहले लीडर उनके पास, किसी के पास कोई टाइम नहीं। यह टोटल ड्रामा है, यह टोटल दिखावा है। मैंने इच्छा मृत्यु मांग ली, मैं कहता नहीं, मैंने पीएम को चिट्ठी लिखी, मुझे मौत दे दो अगर इस आतंकवादी को छोड़ना है, बाद में फिर जवानों की शहादत होगी।
जी।
इस तरीके से हमले हुए, इन, इनको फिर छोड़ा जाएगा?
जी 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 ठीक, जी जी बिल्कुल जी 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 आप।
ये मेरा सवाल है। लीजिए, ओके वंदे मातरम।